नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो बहुत ही खास हुने वाले हैं क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाले राज़िट किला पूने घुमनी की जानकारी और इसके प्रमूप पर अटेंसलों के बारे में वीडि करते हैं वीडियो राज़गर किला एक पहाड किला है जो कि भारत के महराष्ट रज्य के पूने जिल्य में स्थेथ है चत्रकदीशिवाज महराज के शाशनकाल के दोरान लगपत 26 वर्षों तक यह महराटा सामराज्य की राज़दानी के रूप में आता इसके बाद राज राज़गर किले की उचारी समंद्र चट से 14 मुटर है राज़गर किला स्रहाथी परोद माला के दक्षिन परचिन में पूने शहर से लगपक 60 किलो मुटर दूर्ष्टीथ है इस किले में ज्यादातर खंडर महल पाने के विशालकुम और प्राचिन और शेशों को देखा राज़गर किले के बारे में समस्त जानकारी देते हैं सबसे पहले हम जानते हैं राज़गर किले के इतियास के वाई में राज़गर किले का इतियास बहुत ही पुराना है और यह किला महाराष्ट्र के पुने जिल्ले में लगबग 4600 पीट की उचाएब पर स्तित है यह मा मान कारियर भारत के प्रारंबिक मद्योकिंग काल में हुआ था राजगड का किला अधिकतर महराटा सामराज के अधिन दहने के लिए जाना जाता है इत किले में चेत्रपती महराज ने काफी लेंबा समय भिता है अनुश्य सकब्दी के दोरान ब्रिटी सेना ने इस किले पर अपना जेंडा रहरा दिया था अर्थात कब्जा कर लिया था राजगड किला खुलने और बंध होने का समय राजगड के लिए की यात्रप पर निकलने से पहले खुलने और बंध होने की जान कर लेना बहुत जोरूरी है तो हम आपको बताते थे हैं राजगड किला सुब 10 बज़े से लेकर शाम 6 बज़े तक सब्था के सातो दिन खुला रएता है इसके बात राजगर किला गुंने के लिए ने पर जरुपिरोटा को कोई पर जरुपे देने के आउश्यक्त है के वहां के यहां आने पर कोई शुर्क नहीं लगता ये राजगर के लिए ऐस पास घूमिया एक रिफितर दम्सक्राईटा不錯 तो उने के आस पास माधर के लिए राजगाट के लिए आसपास परेटन श्थल में पूने शहर के कई आकरशित स्थल है इसके बारे मैं आपको बदाने वाला हूं सबसे पहले शेन्यवारवड़ा पुने शेन्यवारवड़ा पुने का एक प्रसिद्य महले जिससे 1732 में बनाये गया था जो कि पेश्वाव शाषनकाल और छत्रपदे शिवाजी महाराज की याद दिलाता है इसे पेश्वाव ने बनाया था शाम के वक्त यहाँ का नाजारा देखने लाइक होता है भूले शेन्य मंदीर पुने पुने उर्सुलापूर राजमार्पर पुने से लगबख 35 क्रिमेटर दूरी पस्तीर भूले शेन्य मंदीर भगवान भूले का मंदीर है तेरावी शदबती के दोरार निर्मित के आगया यह मंदीर पहाडी के चोटी पर की गई सुंदर कलापूर्थी के लिए जाना जाता है उलिक निया की माता परवती ने इस तान पर नुट्य किया था और इसके बाद वह केलाश परवत के लिए रवाना हो गए थी इसके बाद राजुगांदी जूलाजिकल पार्ग राजगर के लिए के नजदिक बच्चों के लिए सबसे परसिंद्धार जगह है राजुगांदी प्राने जंदर ने जोकि यूआओ के बीट बहुत थीज़िक लोग पियो है पुने से राजुगांदी पार्ग के दुरी लगबग 8 किलोमेटर है पुने का यह शांदार परेट चंस्तर लगबग 131 के शेत्र में फैला हुआ है इस पार्ग में कहीं प्रकार के जुर्यों तो देखने को मेल सकते है इसके बाद सारसबाग गंधपति मंदीर पुने पुने में स्थित सारसबाग गंधपति मंदीर शहर के प्राचीन और भव्यों मंदीरों में से एक है अपने समरुद्धिक, एतियासिक, अतिप और विशिश द्वीप के लिए ये अपने आलेक पहिचान बना चुका है 1995 में मंदे परिसर में एक छोटे संग्राले को जोड़ा गया था और इस संग्राले में भगवान गनिश की मूर्थियों के सेकड़ों जोड़ थे सारसबाग में कंदपति मंदिर का निर्मान मादराव पेशवा ने 1780 में करवाया था इसके बाद भोर व्यूपॉइंट पूने राजगर के लिए के परियाट अंस्तलों में भोर व्यूपॉइंट परियाट अंस्तल भी शामिल है जो पच्चमे गाटों पर हरे भड़े पहाडों का मौनरम दुर्श्य प्रदान करता है यह अस्तल शूटिंग के लिए भी प्रसिद है परियाटों के बीच पिकनिक और एक दिन की सेर के लिए यह एक दर्शनीय स्तान है सही मायने में एक शांदार एवजन्च स्पॉट है जो की पुने से लगबर 35 किलिमोटर दूर प्रस्तीत है इसके बाद पच्चमे गाट पुने पच्चमे गाट पर पुने में और उसके आसपास के प्रुमुक हेल स्टेशन मानसुन के दोरान शांदार नगारे करस्तुत करता है यह हेल स्टेशन एक आदर सबेकिन स्पॉट भी है पच्चमे गाट के आसपास जीलो, छोटी धारियो, अमबोली, पंचंगनी, महाबयशर के अलावा और भी कई लोग प्यस्तर है इसके बाद परवती हिल पुने परवती हिल पुने शहर का एक बहुत प्रसिद्ध स्तर है जो प्राचेद मंदिरों का घर है यहाँ के चार प्रसिद्ध मंदिर भगवान शियू, विश्नु, गनेश और कार्तिके को समर्पित है जो की 17 वी शताब्दी में बनाए गए है समुद्ध सल से 21 पुट की उच्चाई पर स्थीट, परोटी हिल, चोटी से कई शानदार दुश्च देखने को मिल सकते इसके बाद राजगर के लिए की यात्रा करने के लिए सबसे अचा समय कुन सा है, अगर आप पुने के राजगर के लिए की यात्रा करना चाते हैं, तो आप मानसुम और सातियों के मोसम में जा सकते हैं, जोले से लेकर फरूरे के पुने का मोसम सबसे खास होता है, तो इस स रखे स्थानिय भोजन आपको चकने के लिए मिल जाएंगे यहां के स्थानिय स्वादिश भोजन में आपको रेस्टारन के अलावा चेहरी गलियों और सड्कों पर मिलने वाले बेल पूरी वड़ा पाव मिसल पाव फोहा पाव भाजी पितली भागरी दाबेली और पूलन फ यहाग के प्रमुपराटनसल गुमने के बाद यदि आप यहाँ रुपने के लिए आवास्तान के तलाश में हैं तो हम आपको बता देते हैं कि पूने शहर में लो बजट से लेकर हाई बजट तक होटेल आपको बिल जाएंगे इसके बाद राजगेट किला कैसे चाहे शहर सभी प्रकार के यातायाद साथनों से संपन्न है राजगेट किला फ्लाइट से कैसे जाए राजगेट किला गुमने के लिए यदि आप हवाय मार्ग से जाना चाहते हैं तो आपकी जानकारे के लिए हम आपको बता देना चाहते हैं पूने से 15 किलोमेटर दूर लोगा किला जाने के लिए यदि आपने ट्रेन का सफर चुना है तो आपकी जानकारे के लिए बता देके पूने जंक्शन रेल्वे स्टेशन देश के सभी शेवरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है राजगेट फॉर्ट पूने शेवर में स्थीप इसलिए ट्रेन का सफर ह चुना किया है तो हम आपको बता देकी पूने शहर सरक जाल के माध्यम से देश के हर एक बड़े शहर से जुड़ा हुआ है इसलिए आप आसानी से बस से राजगड किला चाह सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको राजगड किले का नक्षा चाहिए तो ल ना भूले और आने वाली वीडियो के नोटिफिशन पाने के लिए बैल अकन दबाना भी ना भूले और अगर आपको किसी ऊर टॉपिक पर रूपिक या किसी और प्लेश के ऊपर हूद चाहिए आपके ट्रिप प्लाइन करने के लिए तो मुझे निजह कमेंड बाक्स में बताएए या इंस्टाग्राम पर वीडियो में देम कर सकते हो थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो और किप सपोर्टिंग अस